हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे चैनल kataria sisters में। आज इस वीडियो में हम Little girl Patiala suit बनाएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो। सबसे पहले हम मेजरमेंट देखेंगे। कुर्ता मैं ट्वेंटी सिक्स इंचज़ तैयार बनाऊंगी। कपड़ा हम प्लस थ्री करके उसकी लेंथ लेंगे। चेस्ट हम लेंगे ट्वेंटी फोर इंचज़, उसका हम फोर्थ पार्ट लेंगे। हिप हम ट्वेंटी फोर इंचज़ लेंगे, उसका हम फोर्थ पार्ट लेंगे। सलवार हम ट्वेंटी फोर इंचज़ तैयार बनाएंगे। तीन इंच की हम बेल्ट तैयार बनाएंगे, उसमें प्लस टू यानी कि हम पाँच इंच की बेल्ट लेंगे। ट्वेंटी वन इंचज़ हम रिमेनिंग पार्ट लेंगे सलवार का, उसमें प्लस वन करके ट्वेंटी टू के मीन्स पार्ट की लेंथ हम ट्वेंटी टू लेंगे। और ये मेज़रमेंट चार से सात साल की लड़की के लिए काफ़ी है, यानी कि जो हम शोल्डर लेंगे और आर्म होल लेंगे वो इतने के लिए काफ़ी है। सबसे पहले हम अपनी कुर्ती कट करेंगे। उसके लिए मैंने डेढ़ एक मीटर ही कपड़ा लिया है, क्योंकि ये विदाउट स्लीव्स है। मैंने कपड़े को काट लिया है और उसे इस तरह से मोड़ के रखा हुआ है। हमारे पास दो लेयर्स हैं, उसे हम इस तरह से एक बार और मोड़ेंगे। इसकी जो मैंने चौड़ाई रखी है वो हिप से मैंने दो इंच ज़्यादा रखी है, यानी कि हमारा जो हिप का फोर्थ पार्ट है वो है छः इंच। छः इंच में मैंने प्लस टू करके अपना कपड़ा लिया हुआ है। और जो ये लेंथ है, तैयार लेंथ में मैंने थ्री प्लस कर दिया है। इस तरह से हम अपनी कुर्ती की लेंथ लेंगे। उसके बाद हम शोल्डर का निशान लगाएंगे बंद वाली साइड से। पाँच इंच के हम शोल्डर लेंगे, यहाँ से भी पाँच इंच का निशान लगाएंगे। पाँच इंच के हम आर्म होल की लेंथ लेंगे, ये काफ़ी है। वन पॉइंट फाइव इंचज़ की हम आर्म होल की गोलाई करेंगे। उसके बाद अपनी फिटिंग का निशान लगाएंगे, यानी कि जितनी हमारी चेस्ट है उसका हम फोर्थ पार्ट का निशान लगाएंगे और सिलाई में दबाने के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा हम छोड़ देंगे। इस तरह से आर्म होल की गोलाई करेंगे। यहाँ से हम चाक का निशान लगाएंगे, बारह इंच का हम चाक का निशान लगाएंगे और छः इंच पे हम कमर का निशान लगाएंगे। उसके बाद कमर भी हम इसी तरह से कमर का भी फोर्थ पार्ट का निशान लगा देंगे। यहाँ हिप का फोर्थ पार्ट और इन तीनों निशानों को अच्छे से मिलाएंगे इस तरह से। चेस्ट और कमर के निशान को अच्छे से इस तरह से मिला देंगे। ये हमारी फिटिंग का निशान है और बाहर ये हमारा एक्स्ट्रा जो कपड़ा हमने लिया है ये उसकी लाइन ड्रॉ कर देंगे।
अगर आप कॉलर का नेक बनाते हो तो आप जितना हमने तीरा लिया है उसमें हम आधा इंच प्लस कर देंगे और आर्म होल है उसे हम इतना ही रखेंगे। अगर विदाउट स्लीव्स है, अगर आप स्लीव्स लगा रहे हैं तो आधा इंच और प्लस कर देंगे। इस तरह से कुर्ती को काटेंगे। हमारे पास कुर्ती के दो पार्ट है, पीछे वाले पार्ट को अलग करके इस तरह से रखेंगे फ्रंट पार्ट को। दूसरी तरफ भी अच्छे से फिटिंग का निशान लगा लेंगे। ये हमारा चाक का निशान, छः इंच पे हमने कमर रखी है और ये हमारी फिटिंग का फोर्थ पार्ट। तीनों निशानों को अच्छे से मिलाएंगे। इस तरह से हम हमने फिटिंग का निशान लगा दिया है दोनों तरफ। ये हमारी कुर्ती का फ्रंट वाला पार्ट। उसके बाद नेक बनाएंगे तो उसके लिए पहले से ही हम सीधी तरफ बीचों बीच निशान लगा लेते हैं यहाँ पे, और उसके बाद हम आर्म होल की छटाई करेंगे। आप चाहे तो छोटी बच्ची की छटाई ना भी करें तो भी ठीक रहेगा, लेकिन हम आधा इंच की छटाई इस तरह से कर देंगे। आधा इंच की ही छटाई हमने की है यहाँ पे। उसके बाद मैंने कुर्ती का बैक पार्ट लिया है जि, जिस पे हम पीछे वाला नेक काटेंगे। डेढ़ इंच से मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है चौड़ाई में, और डीप आप जितना बनाना चाहे, मैंने मैं तीन इंच ही रखूँगी। अब इसे राउंड नेक की शेप देंगे और अच्छे से काटेंगे। ये हमारा बैक वाला गोल नेक कट गया है। उसके बाद हम सलवार कट करेंगे।
सलवार बनाने के लिए मैंने बनारसी कपड़ा लिया है जो कि सवा मीटर के लगभग है।
ये हमारा एक मीटर हो गया, एक मीटर से पाँच इंच ज़्यादा है। इस तरह से हम कपड़े को मोड़ेंगे। जो अभी हमने मोड़ा है, जो बंद वाली साइड है उसे हम इस तरह से काट के अलग कर देंगे, क्योंकि जो हमारा ये प्रिंट है ये उल्टा और सीधा है, ये ऊपर वाली तरफ है, तो इन दोनों को हम इस तरह से सीधा करेंगे।
डिज़ाइन को हमने एकदम सीधा कर लिया है। एक बार और कपड़े को हम इस तरह से मोड़ेंगे। अभी हमारे पास हो गई है चार लेयर्स। बंद वाली साइड इस तरफ है। यहाँ से हम सलवार की लेंथ लेंगे, जितनी लेंथ तैयार है, जिस हिसाब से हमने पार्ट की लेंथ लेनी है, ये हमारे पार्ट की लेंथ ली, ली जाएगी। उसके बाद यहाँ से हम मोरी लेंगे और उसमें हम एक या डेढ़ इंच प्लस करके कपड़ा लेंगे सिलाई में दबाने के लिए। उसके बाद यहाँ पे अगर आप कलिया डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। छोटी लड़की का की सलवार है तो ना भी डाले तो ठीक रहेगा। यहाँ पे हम क्रोचेरिया का निशान लगाएंगे। 8.5 इंचेस का मैंने निशान लगाया है। दोनों निशानों को इस तरह से अच्छे से मिलाएंगे। जो हमने निशान लगाया है उसे आप काटेंगे। हमारी सलवार कट गई है। एक दोनों पार्ट को हम इस तरह से अलग-अलग करके रखेंगे। इस तरह से हम यहाँ से आसन को स्टिच करेंगे। यहाँ से ये हमारा आसन है, इनको हम इस तरह से स्टिच करेंगे। इसको यहाँ अटैच करेंगे, स्टिच करेंगे और इसको यहाँ पे स्टिच करेंगे दोनों को। उसके बाद अपने नीचे पोचे बना लेंगे दोनों तरफ। उसके बाद हमारे पास जो ये बचा हुआ कपड़ा है इन्हें हम जोड़ के अपनी बेल्ट बना लेंगे। काफ़ी छोटी बेल्ट बनेगी तो इसमें हमारी बेल्ट अच्छे से और आराम से बन जाएगी। ये यहाँ पे हम जॉइंट लगा देंगे और यहाँ से हम अपनी बेल्ट आसानी से निकाल लेंगे। मैंने बेल्ट को तैयार कर लिया है और जो ये हमने आसन भी जोड़ लिए हैं, नीचे पोचे बना लिए हैं। दूसरी तरफ भी मैंने पोचा बना लिया है और ये हमारी बेल्ट भी तैयार हो गई है। जितनी हिप है मैंने उससे 3.5 इंचेस चौड़ी बेल्ट बनाई है।
जैसा कि पहले भी मैंने आपको बताया था कि जो मैंने ये बेल्ट बनाई है, इसकी जो मैंने लेंथ ली है वो मैंने पाँच इंच काटी है।
यहाँ ऊपर वाली तरफ इस तरह से मोड़ते हुए हम इलास्टिक डाल लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे चुनटे डालेंगे। पहले हम बैक वाले पार्ट में इस तरह से चुनटे डालेंगे दोनों इस तरह से। एक हम इस तरफ डालेंगे और दूसरी हम इस तरफ डालेंगे। ये हमारे दो चुनटे जो हो जाएंगी प्लेट्स जो हम जो हम डालेंगे 1.5 इंचेस चौड़ाई में हम इन्हें रखेंगे। यहाँ पे हम इन्हें स्टिच करेंगे। उसके बाद हम फ्रंट जो प्लेट्स हैं वे डालेंगे इस तरह से। इस तरफ की हम इस तरह से प्लेट्स डालेंगे। दूसरी तरफ भी हम इसी तरह से प्लेट्स डालेंगे, लेकिन वो उल्टी डायरेक्शन में होगी। जो हम प्लेट्स डालेंगे वो बाहर वाली तरफ होगी। ये बेल्ट में हमने जो ये बीचों बीच हमने निशान है हमारा जो, इन पे हम जो हमने आसन की सिलाई लगाई थी उन्हें हम मिलाएंगे और अपनी प्लेट्स डालेंगे। दोनों जॉइंट जो हमारे पास ये दोनों जॉइंट्स हैं इन्हें इस तरह से मिला के रखेंगे। पहले हम बैक वाले प्लेट्स डालेंगे। अंदर दोनों सीधी साइड है। यहाँ से हम स्टिच करना शुरू करेंगे। दोनों जॉइंट्स को मिलाएंगे और इस तरह से प्लेट डालेंगे। दूसरी तरफ भी जो हम प्लेट डालेंगे वो इसी तरह से उल्टी डायरेक्शन में डालेंगे। थोड़ा आगे तक स्टिच कर देंगे। तीन या चार इंच तक मैंने स्टिच किया है। ये हमारी बैक प्लेट्स हो गई। 1.5 इंचेस की मैंने इन्हें रखा है।
सीधी तरफ से ये कुछ इस तरह से दिखाई देगी। अब हम फ्रंट वाली अपनी प्लेट्स डाल लेंगे। यहाँ भी अच्छे से दोनों जॉइंट्स को मिलाएंगे। 1.5 इंचेस का निशान लगाएंगे और यहाँ से हम शुरू करेंगे अपनी प्लेट्स डालना। इस तरह से आधा इंच आगे से कपड़े को उठाएंगे। जैसे हम प्लेट्स डाल रहे हैं उससे आगे हम आधा इंच का कपड़ा उठाएंगे और उसके अंदर जितना हमारा कपड़ा जाता है उसको डालेंगे। इस तरह से। अभी हमने कोई नाप के नहीं देखा है कि कितने इंच पे हमने हम प्लेट्स को डालेंगे। अभी जितनी हमारी डलेंगी उतने तक ही हम, उतने इंचेस तक ही हम अपनी प्लेट्स डाल लेंगे। ये हमारी प्लेट्स डल गई हैं, आगे तक स्टिच करेंगे। एक तरफ की प्लेट्स हो गई हैं। इन्हें हम अब हम नापेंगे कितने इंचेस तक हुई है ये यहाँ से, और जो ये जॉइंट है यहाँ तक हमारी 7.5 इंचेस तक प्लेट्स डली हैं। तो अब हम दूसरी तरफ इतना ही निशान लगा लेंगे। 7.5 इंचेस तक हमने निशान लगा लिया है। अब हम यहाँ तक ही प्लेट्स डालेंगे। यहाँ से हम शुरू करेंगे प्लेट्स डालना। ये हमने निशान लगाया हुआ है 7.5 इंचेस पे यहाँ। अब यहाँ से शुरू करेंगे इस तरह से। पहले हम इस तरफ डाल रहे थे लेकिन अब इस तरफ डालेंगे। 1.5 इंचेस जो हमने चौड़ाई में प्लेट्स डाली थी वैसे ही यहाँ भी डालेंगे। और जो ये हम गैप रख रहे हैं प्लेट्स के बीच वो हमने रखा है आधा इंच। इसी तरह से सभी प्लेट्स डाल लेंगे।
ये हमारी लास्ट प्लेट है और इस तरह से हम, हमने सभी प्लेट्स डाल ली हैं। हमारी बेल्ट भी अटैच हो गई है और प्लेट्स भी डल गई हैं। ये हमारी बैक वाली प्लेट्स। उसके बाद हमने जो पोचे बनाए हैं वो सिलाई भी हम लगा लेंगे यहाँ पहले पोचे से आसन तक। इस तरह से यहाँ सिलाई लगाएंगे। उसके बाद यहाँ से दूसरी तरफ भी हम पोचे तक सिलाई को लगा लेंगे। यहाँ हम लास्टिक डाल लेंगे, जो कि मैंने पहले अपनी वीडियो में आपको दिखाई हुई है कि लास्टिक कैसे डालते हैं। ये हमारी सीधी तरफ प्लेट्स हो गई और ऊपर हम लास्टिक डालेंगे। इस तरह से मोड़ के अपने लास्टिक को डाल लेंगे, जो कि मैंने पहले आपको सिखाई हुई है अपनी वीडियोस में कि लास्टिक को कैसे डालते हैं। लास्टिक मैंने डाल ली है। उसके बाद यहाँ ये जो सिलाई लगाई है, ये मैंने सिलाई को भी अच्छे से लगा लिया है और इसके साथ ही हमारी सलवार बनके एकदम तैयार हो गई है। अब हम अपनी कुर्ती को स्टिच करेंगे। उसके लिए सबसे पहले नेक बनाएंगे। उसके लिए मैंने ड्रॉ कर लिया है नेक। नेक की चौड़ाई मैंने ऊपर से रखी है दो इंच और जो मैंने लेंथ रखी है वो पाँच इंच रखी है। यहाँ से जब हम शोल्डर को जोड़ेंगे तो आधा इंच वहाँ दब, दब, दबा देंगे तो हमारी फोर पॉइंट फाइव इंचज़ हमारा नेक डीप रहेगा। बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को काटेंगे और अंदर जो हमने नेक ड्रॉ किया है उसे भी अच्छे से काटेंगे। अब ये सिंपल नेक ही है, इसे हम कुर्ती के फ्रंट पार्ट पे अच्छे से बना लेंगे। इस तरह से मैंने नेक बना लिया है। उसके बाद हम कुर्ती के शोल्डर जोड़ेंगे। बैक वाले पार्ट को ऊपर वाली तरफ सीधा करके रखेंगे और फ्रंट वाले पार्ट को ऊपर मैंने उल्टा करके रखा है, यानी कि अंदर दोनों पार्ट सीधे हैं। उसके बाद शोल्डर को इस तरह से जोड़ेंगे। बैक वाले पार्ट को मैंने आधा इंच बाहर निकाल के रखा है इस तरह से। शोल्डर हमने जोड़ लिए है। बैक वाले बैक वाले नेक और आर्म होल पे हम पट्टी लगाएंगे।
उसके लिए मैंने एक इंच चौड़ाई में पट्टी को काटा है, तिरछी पट्टी ली है। उसे हम इस तरह से मोड़ के सीधी तरफ रखेंगे और इस तरह से हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। पट्टी को हम हल्के हाथों से खींचते रहेंगे। अब इस पट्टी को उल्टी तरफ मोड़ेंगे इस तरह से। इसी तरह से तिरछी पट्टी काट के दूसरे आर्म होल और बैक नेक पे भी हम लगा लेंगे। दोनों तरफ बैक नेक पे मैंने पट्टी को लगा लिया है और साइड में फिटिंग करेंगे। उसके बाद हम लेंथ का निशान लगाएंगे इस तरह से और नीचे से भी अच्छे से मोड़ेंगे इस तरह से। निशान तक हम एक्स्ट्रा कपड़े को मोड़ेंगे। दूसरी तरफ इस तरह से निशान लगा के उसे भी अच्छे से मोड़ेंगे। और ये मैंने लेस ली है, इसे हम नीचे अच्छे से अटैच कर लेंगे इस तरह से मोड़ के। यहाँ पे हम अच्छे से सीधी लेस लगानी है, इस तरह से हम लेस को लगा लेंगे। मैंने साइड में फिटिंग करके नीचे इस तरह से लेस लगा ली है। बैक वाले पार्ट पे भी मैंने लेस लगाई है और हमारी कुर्ती भी बनके एकदम तैयार हो गई है। उसके बाद मैंने इस तरह का इसके साथ दुपट्टा बनाया है, जो कि मैंने अपनी पहले वाली वीडियो में आपको बताया है कि हम डे-, डेकोरेट कैसे कर सकते हैं अपने दुपट्टे को। आप वहाँ से भी आइडिया ले सकते हैं। और ये हमारी सलवार, तो इस तरह से हमारा पूरा Patiala suit बनके तैयार हो गया है। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो,
तब तक के लिए बाय।